C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। कक्षा सात के लिए हिंदी की ध्वनि पाठ्य पुस्तक वसंत भाग दो।
पाठ एक, हम पंछी उन्मुक्त गगन के, पृष्ठ संख्या एक। हम पंछी उन्मुक्त गगन के पिंजर बद्ध न गा पाएँगे, कनक तीलियों से टकराकर पुलकित पंख टूट जाएँगे। हम बहता जल पीने वाले मर जाएँगे भूखे प्यासे, कहीं भली है कटुक निबौरी कनक कटोरी की मैदा से। स्वर्ण श्रृंखला के बंधन में अपनी गति उड़ान सब भूले, बस सपनों में देख रहे हैं तरु की फुनगी पर के झूले। ऐसे थे अरमान के उड़ते नीले नभ की सीमा पाने, लाल किरण सी चोंच खोल चुगते तारक अनार के दाने। होती सीमाहीन क्षितिज से इन पंखों की होड़ा होड़ी, या तो क्षितिज मिलन बन जाता या तनती सांसों की डोरी। नीड़ न दो चाहे टहनी का आश्रय छिन्न भिन्न कर डालो, लेकिन पंख दिए हैं तो आकुल उड़ान में विघ्न ना डालो। लेखक शिव मंगल सिंह सुमन। पृष्ठ संख्या दो। प्रश्न अभ्यास कविता से। प्रश्न संख्या एक। हर तरह की सुख सुविधाएँ पाकर भी पक्षी पिंजरे में बंद क्यों नहीं रहना चाहते? प्रश्न दो। पक्षी उन्मुक्त रहकर अपनी कौन-कौन सी इच्छाएँ पूरी करना चाहते हैं? प्रश्न तीन। भाव स्पष्ट कीजिए। या तो क्षितिज मिलन बन जाता या तनती सांसों की डोरी। कविता से आगे। एक, बहुत से लोग पक्षी पालते हैं। क, पक्षियों को पालना उचित है अथवा नहीं? अपने विचार लिखिए। ख, क्या आपने या आपकी जानकारी में किसी ने कभी कोई पक्षी पाला है? उसकी देखरेख किस प्रकार की जाती होगी? लिखिए। दो, पक्षियों को पिंजरे में बंद करने से केवल उनकी आज़ादी का हनन ही नहीं होता, अपितु पर्यावरण भी प्रभावित होता है। इस विषय पर दस पंक्तियों में अपने विचार लिखिए।
पृष्ठ संख्या तीन। अनुमान और कल्पना। एक, क्या आपको लगता है कि मानव की वर्तमान जीवन शैली और शहरीकरण से जुड़ी योजनाएँ पक्षियों के लिए घातक हैं? पक्षियों से रहित वातावरण में अनेक समस्याएँ उत्पन्न हो सकती हैं। इन समस्याओं से बचने के लिए हमें क्या करना चाहिए? उक्त विषय पर वाद-विवाद प्रतियोगिता का आयोजन कीजिए। दो, यदि आपके घर के किसी स्थान पर किसी पक्षी ने अपना आवास बनाया है और किसी कारणवश आपको अपना घर बदलना पड़ रहा है तो आप उस पक्षी के लिए किस तरह के प्रबंध करना आवश्यक समझेंगे? लिखिए। भाषा की बात। एक, स्वर्ण श्रृंखला और लाल किरण सी में शब्द स्वर्ण और लाल गुणवाचक विशेषण हैं। कविता से ढूंढकर इस प्रकार के तीन और उदाहरण लिखिए। दो, भूखे डैश प्यासे में द्वंद्व समास है। इन दोनों शब्दों के बीच लगे चिन्ह को, अर्थात डैश को, सामासिक चिन्ह कहते हैं। इस चिन्ह से और का संकेत मिलता है, जैसे भूखे डैश प्यासे, अर्थात भूखे और प्यासे। इस प्रकार के दस अन्य उदाहरण खोज कर लिखिए।
अभी आप सुन रहे थे ये पाठ। प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.